शिमारू के नई वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें को विंद उतिष्ट गर्रद्वजा उतिष्ट कमला कांका ट्रेयोक्यं मंगलं कुरू बना झाल कर दो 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 कर प्राइब करने के बाबा साथ, आखर क्यों करें साहता, ना विक्रम जीत ने ऐसा कौन सा भला किया है हमारे साथ, यह सवाल शिसोदियों के भले का नहीं है जैमल, ज़स दिन विक्रम जित हार गया मुगलों से, उस दिन हमारी बारी आए, जब बारी आएगी तब देख कर मर जाएंगे, लेकिन मुगलों के घर भेहन प्याने नहीं जाएंगे, यह ठीक नहीं कि आमान सिंग में, लेकिन, आप कुछ कहने लगे थे बावर साथ, हाँ, मुझे लगता है इतियास बहुत बड़ी करवट लेने वाला है, इस बार उंत किसी न किसी करवट जरूर बै जोधा बाई से, मान सिंग की बहन, को? मुगल राजपूत हिंदुस्तान का युगराज है, हिंदुस्तान के राजगदी पुर बैठे रहा जिंदा रहेगा तब ना? हम सिर्फ मेड़ता की हदबंदी में सोचते हो, जैमल मेड़ता सिर्फ मेड़ता है, राजपूतों की एक टुकड़ी मेड़ता हिंदुस्तान नहीं है तो आप क्या चाहते? क्या केतने चाहीं वावस्ता? अकबर की राजसत्ता माननी पुड़ेगी और अगर लड़ना है तो विक्रमजित से मिल जाना होगा वरना अकेले, अकेले, सब जी पे रहो मा, कृष्णा कहा है? अरे जरा दम तो ले, आते ही बहन की चिल तब बढ़ गई कभी मा को पुछा है इस तरह मा, तुम तु यही हो न वो बिचारी यहां कितने दिन है, कल भी आही जाएगी, चली जाएगी अज मेरवालों के यहां से रिष्टे की बात आयी थी, उसका क्या हुआ? पौली के दिनों में जाओंगा तो मिलकर आओंगा, मैंने कहलवा दिया है भाया, मेरे लिए क्या लाए? यह ले और मीरा के लिए? मीरा के लिए उसने यह अंगुष्टी मागी थी लेकिन भाया, यह तो हीरे की है? तो? वो कहा पहने की, उसके लिए तो मंगल लाना था मंगल? वो तो एक जोगन पैदा हो गई है इस खर में मैं तो कहती हूँ, पहले उसी को ब्यादो छोटी है तो क्या हुआ? मुझे तो बेटी से भती जी का बहुत ज्यादा लगता है मैं तो कहता हूँ, दोनों को एक ही दिन ब्यादो एक ही से? बहुत पाजी है ये लड़की बहुत पाजी भाईया, मेरा हजारी हाल, वो तुम्हें बूली गए लेकिन मैं नहीं बूला मैंने कहा था न, तेरे दहिज पर दूँगा लेकिन यह मत पूछना के दहिज कब मिलेगा वो तो मुझे मालू है कब मिलेगा? शादी होगी तब और शादी कब होगी? चतुरा मिलेगा बस वही मिलना मुश्किल है तेरे लिए तुम भी इसे वैसा ही कुछ समझा दो न जैसे मेरा को उसकी मा समझा गई थी मेरे तो गिरे धरगो पाल दूसरो न पाई जाके सरमर भकट मेरो अमत साई जैसे मेरे तो गिरे धरगो पाल दूसरो न पाई कोई कहे थारो कोई कहे जोरो कोई कहे थारो कोई कहे जोरो मियो है अक्षिया खो कोई कहे हलका कोई कहे थारो कोई कहे हल्का, कोई कहे भारो, दिया है तरा चुताल दूसरो न कोई इनेर का दिडे धरब पाल, दूसरो न कोई कोई कहे छाने, कोई कहे चवने, कोई कहे चवने दियो है पचन का धौल कन का कहना मैं सब कुछ दीना कन का कहना सब कुछ दीना दियो है बाजुबंद भाल दिरी नेरे का दिरी धरग पाल दूसरा ना काई मेरा और कृष्णा कहा गई है जरा देख तो वो तो देवा की कष्टी लेकर खिलमा गई हुकुम वही हुआ ना जील के उस पार तक कृष्ण के मंदिर में जाएंगी सिसोधियों का इलाका है कहीं किसीने कुछ कह दिया तो मेरा रानी तो श्रीकृष्ण के बहुत भगत है हुकुम भग तो हम भी हैं और वो तो दिवानी हुई जा रही है मंदिर के लिए पंच दीपी क्या लाई हूं पंडिक जी जिति रहो बेटी चलो बेटी अंदर चलो महराज यह मंदिर उजडावा क्यों लगता है तो भकत नहीं आते हैं आते हैं बेटी काम आते हैं राज घराना देवी की पूर्या करता है ना इसलिए प्रजय भी दुर्गा के मंतिरों में ही जादे जाती है वहाँ प्रशाद भी जाते मिलता है ए कहाने जा रहे उसे जी जी आप कश्टी लेके चले जाईए हम देख लेंगे ने अच्छा इन लोगों के साथ मेरता से आये हो छोड़ दो इसे इसे छोड़ने सकते बीवी लेकिन आप भी वापस नहीं जा सकती जानते नहीं मेरता वाले आँ कदम नहीं रख सकते छोड़ते हो कि नहीं यह मेरते हैं हुकुम इसकी कश्टी में मेरता से आये हैं राज घराने से लगती हैं आप दुपट्टा लो सर पर वीरमदेव की बैटी हो राजा वीरमदेव का हो क्या हुआ क्रिश्ण क्या जानती नहीं के मेरता वालों को इस इलाके में कदम रखना मना है क्या भूल गएं के जैमल ने हमारे कुलगुरु के हाथ पाउं बांध कर वापस भीज़ दिया था छोड़ दो इने और आंदा कोई मेरतिया इस तरफ कदम रखे तो मुंडिया काट के जील में बहा देला अगले ती नमावस युद बंद रहेगा अकबर का ये प्रस्ताव हमने स्विकार किया हमारा हुली का तहवार है रूसीरोज अकबर अपने वलियत बेडे के जनम पर जशन मनाना चाहता बादशाह ने ये दिन मुकरर करने में बहुत दूरंदेशी से काम लिया है उसकी दूरंदेशी तो हम उसी दिन भाब गए थे जिस दिन राजपूतों के घर में उसने शादी की थी हम इस वक्त में फोजों को फिर से तयार करना पड़ेगा एक-एक सिपाई इस वक्त एक-एक दस्ते की कीमत रखता है राजपूत लड़ते लड़ते थक चुके हैं उन्हें हर तरह का आराम दिया जाए भोज कहां है नई फोजों का इंतिजाम करने चित तोड़ गया है उन्हें फॉरण उड़ेपूर बलाई जो कुपन अकबर का पैगाम अकबर ने अपने बेटे के जशन पर न्योता भेजा लिखा है जो तो फिर भी लड़ लेंगे तोली का तहवार है और हमारे बेटे का जशन क्यों ना एक बार गले मिल लें बिलकुल अकबर जैसी बात तो क्या आप इस जशन में जाएंगे नहीं हाँ तोफा जरूर भेजेंगे आखिर मान सिंग से हमारी भी रिष्टदारी है हिंदुस्तान के कोने कोने से हमें मुबारिकबात के पगामात और तहाइफ मौसूल हुए आप जानते हैं मिया तांसेन क्यमती हीरे जवारात के साथ-साथ किश्मिश, बादाम, चिलगोजे और काबल से जानते हैं क्या भेजा गया हमारे लिए हिंग हिंग क्योंके हमारे शैदाई ये जान गए हैं क्या हमें मूं की डाल में हिंग का बगार बहुत अच्छा लगता है उन्हें मालुम हो गया है क्या हम यहां के रहने वाले हैं हिंदुस्तान के हम हिंदुस्तानी हैं समर का अंदर बुखारा से आयोए हम लावर नहीं हमारे बाप दादा की कवरे इस बात की गवाही देती के हम हिंदुस्तानी हैं हम खुश हैं हम खुश हैं के हमारे वली अहद की तैमूरिया रगों में राजपूती खोन में शामिल है लेकिन राजपूतों ने अमारे नूर नजर की पैदाइश पर जानते हैं क्या तौफ़ा भेजामान से इसे पहचानते हैं ये क्या है ये बीन है बीन जो सपेरा साप को बहलाने के लिए बजाता है आपको बजानी आती है ये तौफ़ा राणा विक्रम जीत सिंग ने हमारे लिए भेजा है ताके उस साप के बच्चे को जो पैदा हुआ है बहलाने के लिए हम सीख ले मैं शर्मिंदा हू मावली नहीं मान सही शर्मिंदा तो हम हैं कि हम खुद कुछ समझा नहीं पाए हिंदुस्तान के शियाओं ने क्या भेजा हमारे लिए जानते हैं आप अब लफजल चरा पोशाक उठाकर तो देखिये ये चंदन कतिलक इचिनव ये आरती की घंटी ये तोफा भेजा हमारे लिए हमको हिंदु होने का ताना दिया उन्होंने हम अपने वलियाहित का मजभ जानना चाहते हैं एक ऐसा मजभ जो मंदिर और मस्जिद से अलग उसे अपनी कौम अपने वतन का नाम बता सके कोई ऐसा मजभ अपने अपने नामस्ते नमस्ते जैमल राजा जैमल हैं गर में वो अजमेर गए हैं लेकिन आप यहां की आप क्या में जब ही आप यह से पहुचे क्या मिर्था वाल ने सस्योधियों के राज-फोर कर नहीं पयचा न ही थेव ए का में अर थेयंगा टैवा गजळी के तेवाने बस्कतिए वजना शेग में नंद यंकीर मृठा बहाना मिर्था मेरता में खड़े होकर इस तरह बात करते हैं? कौन है बेटी? किससे लड़ रही है? मैराना विक्रमजीत का छोटा भाई फोजरा जुए भाई जी ने आपके लिए संदेशा भीजा बहुत बड़े होगे बहुत वर्ष पहले देखा था मीरा, बेटी तरह गुलाल तोला इनसे होली तो मिले है पिया बिन खारी लागे होडी होली की बच्ची और भाई जी ने कलवाया है कि आप जहां कहेंगे वहीं आकर मिलने को तयार है अरे उन्हें मेरता में आकर खुशी होगी अगर उनके यहाने से आपकी शान में कुछ कमी ना है ज्या बात करते हो बेटा उनके यहान आने से हमारी शान बढ़ेगी कम नहीं होगी अपने भाई को यहान भेजकर जो मान उन्होंने मुझे दिया है वह मैं खुद चलके चुकाऊंगा सुना है वह चितोड लॉटा है जी हाँ युद कुछ दिनों के लिए बंद है और बच्छे तौड में ही रहेंगे माना के बड़े योधा है राजपूत युद स्थल से कोई पित दिखाकर नहीं भागेगा लेकर एक एक मुठी फाउज लेकर कब तक लड़ सकेंगे कब तक मुकाबला कर सकेंगे अकबर का राजपूती सी तरह बटे रहे तो अकबर को राजपूता ना खत्म करते देर नहीं लगेगी मैं तो खुदी एक अरसे से यही सोच रहा था कि अगर हम आपस के बैर खत्म कर दे इस वक्त वाउद बड़ी ताकत जमा कर सकते हैं अगर मेरता हमारे साथ हो जाए तो छोटी मोडी रियास्तों को मिलते देर नहीं लगेगी हम आपके साथ हैं लेकिन बैर तो रहेंगे सिसोधियों से चलिये यही सही कुछ भाईचारे के बैर और बढ़ा लेते हमारे छोटे भाई भोजराज को आप अपनी बर्खुरदारी में दे लीजिए जी जी हाँ अपनी बेटी कृष्णा हमें सौंग कीजिए हम कृष्णा की शादी तैकर आये हैं यह शगुन की मिस्ली है मुह मीटा कीजिए और जैमल कहा है जैमल क्या हुआ रानी कुवर भाई ऐसे हैरत से क्यों देख रही हैं आप हम तो आगली पूर्वी मा की तारीख भी तैकर आये हैं पीटी सी सौधियों के घर जाएगी हाँ कुवर भाई इस शादी को चाहे कुरबा नी समझो लेकिन इस वक्त राजपूतों को एकता की बहुत जरूरत है और इसलिए यह समझा होता लेकिन जैमल जो उससे मैं समझा लूँगा यह संभव नहीं हो सकेगा होकुम शी सोधियों के घर भेज कर मैं अपनी बहन की बली नहीं दूँगा वावसा वो देखे अजबेर वालों के हाँ से शगूं की थालिया भी पहुँच चुकी अगली पूर्णिवा की तारीख मैं भी पक्की कराया हूं बावसा नहीं जैमल अंध्रेर हो जाएगा बड़ा ही अंध्रेर हो जाएगा अगर यह शादी सिसोद्यों के घर से तूट गई तो अनर्थ हो जाएगा जैमल आप घबराते क्यों है बावसा युद्धी होगा ना अब तो अजमेर वाले भी हमारे साथ ही अब देख लेंगे इन सिसोद्यों को अगर चुप रहो हर वक्त के मर्मितने के भादूरी मत दिखाया करो मुझे फेड बक्रियों के कटने से इतियास नहीं लिखे जाते जैमल गाजर मूली की तरह काट दिये जाओ गया अगर इस वक्त भी एक नहीं हुए अगर लगना है मरना है तो किसे मकसद के लिए मरो किसे अदर्श के लिए जान दो तलवार का धनी हो जाने से आदमी सूर्मा नहीं हो जाता सिर्फ तलवार बास होता है अगर मरना है तो किसी सूर्मे के मौत मरो लेकिन अजमेर वाली जो जो मैं कहता हूँ वह करो, जा कर समझा दो आज मेरे वालों को, कि यह शादी मेरे वेती की नहीं है, यह राठ हरो कि यह शादी है इस छेसोद्रियों से. जैमल. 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 नहीं, अभी तक कोई खबर नहीं आ जायेगा, शायद कल तक आ जायेगा शादी की तैयारियों में कुछ कमी तो नहीं नहीं द्वीप महल हम कृष्णा के दहज में देंगे और हजारी हार वो तो जैमल खुद देगा अपनी बहन को लेकिन कृष्णा कृष्णा का विचार क्या है राजपूत लड़कियों के विचार वही होते हैं जो उनके माबाप के विचार होते हैं राजपूतानिया अगर सती हो के मर सकती हैं तो सती हो के जी भी सकती हैं पूर्णी माया है, जैमल वापस क्यों नहीं लिए उटा है, अभी तो कोई ख़बर नहीं उसकी है, नहीं किया कोई दो किया जबर लो को लोगवा ख़बर बान अबर्णी माया, जैमल वूर्णी सेवेशाएभी किया किया अभी तो कि अभी तो कोई आराईएभी अब क्या होगा? बाराते तो दोनों तरफ से आ पहुंची हैं अज मेरवाले इसी सोधियों को डॉली नहीं उठाने दे के हाँ हजारों राजपूत एक डॉली के लिए कठ मरेंगे कोई भी वापस नहीं जाएगा आखिर होगा क्या? क्या हो सकता है लड़के मर जाने दो वापस में अक्वर के लिए आसानी हो जाएगी नहीं एक जाएगी रड़के मरे लिएवावद एक है आखिर अजय क्या वापस में जाएगी अजय करेंगे अजय क्या जाएगी जो बहाज़ जो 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 पता नहीं मैंने ठीक किया या भूल की लेकिन मैंने तुम्हारी शादी भोजराज से तै की थी एक आदर्श के लिए टुकडों टुकडों में बटे हुए राजपूतों को बचाने का मेरे पास यही रास्ता था बेटी बस एक ही रास्ता था कि पुर्खों से चली आई दुश्मनी को खतम करने के लिए मैं अपनी जान के टुकड़े की कुर्बानी दे दू और इसलिए मैंने तुम्हारी आहुती दे दी बेटी लेकिन वो सब बेकार हो गया सब बेकार हो गया इन हजारों राजपूतों को आपस में कट मरने से बचाने के लिए मेरे पास कोई रास्ता नहीं है बेटी कोई रास्ता नहीं उन्हें सिर्फ तुम बचा सकती हो बिटी आपस्का नहीं है आपस्का नहीं ख्या है जद बेटी के बेटी के धिन धुम के जेटी झाल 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 ख्वर्भार्श तुआ प्यूज विनकारण विनकारण किष्णा जहर नहीं खा सकती है हम समझ सकते हैं क्या हुआ होगा हम भी राजपूत हैं हम ने भी देश-ादर्श के लिए अपनी माई बहने कुरबान की हैं पहन जी, यह अर्थी नहीं उठेगी, नहीं, इस घर से अर्थी नहीं, दोली चाहेगी, आपकी बेटी नहीं, हमारी बहु मरिय, प्रिष्णा जाठोडू की बेटी नहीं, सिस सोधियों की बहु थी, वह अभी मरी नहीं, कल चित्था और जाकर उसकी मृत्य होगी, बहन जी, वहीं उसके संफकार पूरे होंगे, जिस आदर्ष के लिए शादी तय हुई थी, वह आदर्ष आवश्य पूरा होगा. भाई जी, राजपुतों के घर में लाशे नहीं म्याही जाती, मुझे गर्वा है अपने पती पर, जो अप्रिदेश की जरूरत के लिए अपनी बेटी को जहर दे सकता है. और उससे भी ज्यादा गर्व है अपनी बेटी को, जिसने पिता के आदर्ष के लिए एक सवाल नहीं पूछा, और चाल देती. आप ही ने तो उस दिन कहा था, कि राजपुतानी अगर सती होकर मर सकती है, तो सती होकर जी भी सकती है. आप क्या तर्ष को, अगर मेरी बेटी की ही जरूरत है, तो कृष्णा न सही मीरा तो है, उसे ब्याह कर ले जाएए. आप कि अ।ब्छा ले वे तो है, तो हैं तो हया जएएए. बाला, बाला, मैं बारागन हूंगी, बाला, मैं बारागन हूंगी, जिन भेशा मेरो साख रीडhole, सो हे खेश धरूंगी, बाला नगरा बनुदूगी कहो तो कुस मल सारी रखावा कहो तो भगवा भी सुआ कहो तो मोतियन मांग भरावा कहो तो मोतियन मांग भरावा कहो चित काम पेस बाला में बरागन होंगी किसकी बारात है मां? रुकमनी की, वो बड़े हवेली वाले ताउजी है न, उनके बेटी की शाजी है और वो घोड़े पर कौन बैठे है? रुकमनी का दूला, निचल बैठ मेरा, हिलती रहती है बस और मेरा दूला कौन है? तेरा दुगा बुरा सामने, गिर्धर सवाही गिर्धर प्रान हमारा वहा पस्त है यह तकाली खाड़ मैं तुपिता परिवार सूवे, मैं तुपिता परिवार सूवे तही तिन का तोड़ गाला मगरा गंदूदी दाला मगरा गंदूदी जिन भेशा मेरा साहब रीचे सोखी थेश धरूँदी दाला मगरा गंदूदी दाला मगरा गंदूदी ओम स्वस्तिन हिंद्रो व्रदस्चवाः स्वस्तिन पूशा विष्ववेदाः ओम अगनिर देवता, वातो देवता सूर्यो देवता, चंद्रमा देवता वस्वो देवता, रुद्रो देवता आदित्या देवता, मरतो देवता विष्वे देवा देवता ब्रस्पतिर देवतेंद्रो देवता, अलो देवता, विश्वानी देव सभीतर दुरतानी परासुव, स्यक्ततायन पन्नत्रासुव, स्वस्तिनस्तार एक्षो, हरिष्टनेमे, विध्यारं देविवाये च, परेशे नर्गमे तथा, संग्रामे संकटेश चैव, इगनस तश्चिन जायके, शुक्लाम बे परमदेवं, शशी वरनं, चतुर बजम, वसन नवदनं, तायके सर्व बिगुव, को शंते, सर्व मंगल मंगली, शिरी सर्वाक सर्दीके, शरंडी तंबके गोरी, चान्ते, यह क्या तरीका है भाया, ना ग्रे परवेश की पूजा हुई, ना देवी का प्रसाद हुआ, ना कुल गुरु का आशिरवाद लिया गया, कैसे करती वो सब, आलत नहीं देखी उसकी, तो एक दिन महमान घर में ठहरा दिया होता, फुल की रसमें पूरी के बगएर, घर में कैसे परवेश होगा बहु का, मैंने तो पूरी कर दी रसमें, और कैसे यह तुमें, बहु की रसमें बहु की होती हैं भाया, कल जब बहु वोज होगा तो तूम पकाऊगे, हमने भी हजारों लड़कियों की शादियां होते देखी हैं, इस तरह तो दौरे पढ़ते कभी नहीं देखा किसी को, अकले से काम लोगता, अगर घर में मेरी लाश पड़ी हो, और तुमारी डोली उठागे ले जाएं ब्याने वाले, तो क्या हालत होगी तुमारी, दौरे नहीं बढ़ेगा, दौर क्या होगा प्रिष्ण के संस्कार भी पूरे नहीं हुए थे, और हम डोली उठा ले आए अब कैसी तवियत है, अच्छी है, बहुत देर से हम इंतजार कर रहे थे, ख्रमा चाहती हूं, घर में कदम रखते ही, सबको बेहाल कर दिया, नहीं, चिंता की कोई बात में, आपको भी बहुत दुख दिया, सुख शायद नहीं दे सकूंगी आपको, लेकिन, कोशिश करूंगी, और दुखी न करूं, रिष्णा तो मुक्त होगी, और मैं, क्या तुम खुद को बंदी मैसूस करती हो, तुम जानती हो न, जिस आदर्ष के लिए ये संबन जोड़ा गया है, वो आदर्ष ही जानती हूं, उस आदर्ष का सदा पालन करूंगी, और कोई संबन शायद न जोड़ सकूं, राज़ीती के विचार से राठोडों ने समझोता तो कर लिया, लेकिन मन से सी सोदियों के लिए घ्रणा नहीं निकाल सके, कारण ये नहीं, सी सोदियों के लिए मेरे मन में कोई बैर नहीं, तो फिर क्या कारण है, कारण मेरा अपना विश्वास, मेरा प्रेम, तुम किसी और से प्रेम करती हो, हाँ, प्रेमा के लिए में करते हुआ कार शर्णा चढ़ी हो,ईकी मेरा उसक्का बढ़ा तो प्रेम ड़ी प्रीम करती है लिए मैंपन से थेन सबहरा से अठाल थेन आपके, थेन करें, अब आूसधाता अब नहीं, अब कैना में अपकन ऴ्यान करता हैं? ब्याहता हो चुका है मेरा उसी से कौन है वो? क्रिष्णा कौन क्रिष्णा? वही जिसकी मूर्थी में अपने साथ लाई है हम नहीं जानते थे के तुम मजाग भी कर लेती हो आप मजाग समझते हैं विश्वास नहीं आता आपको क्यो नहीं लेकिन लेकिन हमने भी तो तुमसे ब्याद किया है क्या तुम्हें हम पर विश्वास नहीं? इससे पहन कर विश्वास आजाएगा यह जानकर भी कि मैं ब्यादा हूँ हाँ वह ब्याद तुम्हारी आत्मा का है और यह बचन दो जब तक यह दे है तुम इसे दे से अलग मीं करूगी जब तुम्हारी आत्मा काली भद्रकाली का पालनी तुर्गाक्षमा स्वाधात्नी स्वाहा स्वधानमो स्थे जय तंदेव चामंदे जय भूतार्त हारनी जय सर्वगते देवी कालाते स्नमो स्थे मतुकेटा विद्राविवदार्त बढदेनमहा रूपम देई जयम देई यशो देई दुषो जयी ओम जीम ख्लीम श्लिम फट्थ पशुपशाय विद्महे महापशुवे घिमहे दन्नो निन्नो पचो दया पशुत्तम बली रूपेन ब्रम्मना निर्मतम स्वयम अतस्त्वाम ध्याते स्वामेन यसमात यग्नी बदु बधर विक्रम जीत नहीं आये राना जी तो युधिस्तल पर गए है लोट नहीं सके बली के लिए उनकी तलवार भिजवाई गई है ओम रीम महिश मर्दनी स्वाहा रीम काली काली लोह दंडाय स्वाहा जय महाकाली जय महाकाली आज बहु पोछे महाप्रसाथ देवी के चरण छुआकर रासी रसोई में विच्वा दिया चाहते इसे तोड़के डाल दीजी इसे तोड़के डाल दीजी यह आप क्या कह रही है रानिमा यह तो महाप्रसाथ है होगा इसे रसोई से बाहर ले जाए मैं मास नहीं पकाऊँगी भावी कहा ना यह मास नहीं महाप्रसाथ है हमारी पुलगुरु ने आज खुद बली पुजा करवाई है इसका निरादर नहीं किया जा सकता मैं किसी की पुजा का अनादर नहीं कर रही है मैं सरफ इतना कह रही हूं कि भावज में मास नहीं पकेगा लेकिन इस घर की यही रीत है भावी चार खुट से चारो अचारियों को भूलवाया है उन लोगों को क्या खास पात खिलाएंगे हम लोग? ऐसा कभी नहीं हुआ इस घर में हमारे घर में वही करना होगा जो हम चाहेंगे इस घर के जिन्मेवारे मुझे सौंपे गई है, जी-जी ये बहु बोज मेरा है और क्या पकाना है? ये भी मेरी इच्छा के अनिसार होगा ये घर तुम्हारा है के हमारा? मुझे कहा गया है कि ये घर मेरा है तुम्हारा है के नहीं? ये तुम जाकर अपने भहिया से पूछो करते हैं प्राजर रुधो तो सुरा स्केश्मिन कीति मृधिम्ददात्मे शुत्पर्वास आमलाम जेश्टा मलक्षीनास्यामियम महाराज परोसा लगा दूं, अन्य उर्दूद की ही पकवान है, स्विकार करेंगे ना, हाँ हाँ, बहु बोछ है, बहु जो खिलाएगी खाएंगे, तो उस महाप्रिसाइद का क्या होगा जो आपने भिजवाया था, उसे बाहर भिखवा दूं, क्रोध बुध्धि विनाश्क करता है उदा, क्रोध नहीं करते हैं, हम शत्रियों के परोहे थें, देवी के भक्त, मास तो महाप्रसाथ है, बहु पकाएगी और हम ग्रहन करेंगे, शमा करें महाराज, जीजी ने कहा था, पर मैंने मना कर दिया, देवी तो जगद जननी है, सबको प्राण देती है, लेती नहीं, मेरा घर की बहु की तरह मरियाद में रहू, गुरुजी से तरक नहीं किया करते है, कहने दुना भोच, बहु से तरक करना हमें अच्छा लग रहा है, विधवान दगती है, हां बहु, क्या तरक है तुम्हारा? तर्क तो पकवान में कंकर की तरह होता है महाराज मेरे पास तो केवल श्रद्धा है प्रेम है और वो भी अपनी गिरिधर के लिए माखंच और महाप्रशाद क्या जाने ये शूर्वीर राजपूतों के महले बहू आज देश की जो हालत है उसमें उक्षत्रियों को भक्तिभाव के मंजीरे नहीं बजाने है तर्क शेत्र में जाकर तलवार चलानी है माखंच खाएंगे तो दुर्बल हो जाएंगे नहीं महाराज, उसी माखंच और ने दुर्बल होते हुए अर्जुन से कहा था ना शस्त्र उठा, खुरुक्षेत्र में कितनी तलवारें चली थी तो फिर इंग तलवारों के महाप्रशाद से हिचकती क्यों हूँ महाराज, वो तलवारें युद्ध में शत्रों पर चलती थी घुंगे, बेबस, खुंटी से बंदे हुए पश्रों पर नहीं उन पर तलवार चलाना तो कायरता है मेरा भोजन भी परोसगी या तरखी करती रहोगी परोसा लगा दू महाराज, सब कब भूक लगी होगी भूक का भ्यास कर चुके हैं हम तुमारे माईके में हाथ पैर बंदवा कर वापस भेशने से पहले भूक का प्यासा ही रखा था तुमारे भाई ने आप उसका दंड मुझे देंगे, ये कुन सी वेरता है महाराज? बस करो बहू, हम दरनारी से तर्क क्या यही हमारी फूल थी अब इसके परशताप में इसी ख्षन से हम पांच दिन का मौन धारण करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं कर दो कर दो कर दो चेरी तोरी करो ना सुन। शाम ओरी तुम्रे पारन सब सुख छोड़ा अब मह प्यांदर चोगो बीरह व्यथा प्लागी और अंतर सोतम आए बुझा करुना सुन। शाम ओरी मतो होई रही चेरी तोरी पुल्मा सुन। प्रणाम भाई जी जी ते रहो कैसे हो बहु कैसी अच्छी है भाई जी जीती रहो बेटी। शमा चाहते हैं हम भव भोज पर नहीं पहुंच सके। लेकिन भोजन हम इस वक भी वही खाएंगे जो तुमने बनाया। हमारा हिस्सा तो रखा होगा। या अब रहमन सब खा गए। संभिया का भोजन त्यार हो रहा है भाई जी बासी क्यूं खाएंगे। अशाद कभी बासी नहीं होता भोज राज। थंडा जरूर हो जाता है। उसे गरम कर देना बहू। लेकिन आपका है तो बहु बोज में मास नहीं पका था जेड जी। इसलिए इन्होंने भी नहीं खाया। सर्फ शाह का हैरी बोजन ही बनाता। क्यों? क्या? बली नहीं दे गई थी मंदर पर? बली दे गई थी भाई-जी। लेकिन मेरा का ब्रत्था ना, इसलिए वह, मंगल का ब्रत्रक्ती हो तुम भी, हमारी मा भी ये ब्रत्रक्ती थी, और उस दिन महाप्रशार नहीं बनता था घर में, हमें आज भी याद है, मोज राज तब भी चाची के महां जाकर खा लिये करता था, मासख़ू, हम तो जो भी तुम्हे बनाया है, वही खाएंगे मेरा, हम भी खाएंगे भाईजी के साथ क्या बना रही हूं? अगडी बड़ी ग्रहस्तन लग रही हूं आज क्यों? ग्रहस्तन हो नहीं क्या? क्या बना रही हूं? अगडी किसके लिए? क्रिशन को राजपूत बनाऊंगी जिस तेश रहना, वही भेश पहना अच्छा एक बात बताओ क्रिशन से क्या रिष्टा है तुमारा? जो स्वामी के साथ होना चाहिए और हम से? आप तो मेरे राणा है आपका बुरा लगता है जब मैं सुना, तुम राधा से बात चलती हो किसने कहा आप से? डलिता कह रही थी मुही मेरे चुगलिया क्या करती है राणा से? नहीं वो तो तुमारी हर तरह से प्रिशंसा करती है यह सुनकर बड़ा अजीब लगता था कि तुम राधा से जलती हो लेकिन आपैसा नहीं लगता वो श्चलन का अनुभव हमें भी होने लगा है तुमारे कृष्ण से जेर्शी चले गए? हाँ भाई जी तुमारी बहुत तारिफ कर रहे थे पहरे थे बहु बहु बहुत सुगड़ है अरे हाँ जेर्शी बहुत भारी जिम्यदारी दे गए है कहते थे ख़जानी की चाबिया है मैं कहां संभाल सकूंगी आप ही इसे रखिए भाई जी ने तुमें दी है तुमी रखो मैं आप इसे उदा जीजी को दे दीजी बल्कि ये गहने भी मैं उन्हीं को देना चाहते है हमारी सास ने ठीक ही कहा था क्या? कहा था बेटा जोगन बया कर ले जा रहे हो हीरे पन्नों से मान नहीं महरेगा उसका प्रेम ही प्रेम का थन्य है उसके पास लेकिन हमें क्या मानू था कि वो भी हमारे लिए नहीं जी सुना तो मौद अच्छा गालेती हो लिखती भी हो उस भाई जैसी पुस्तक में कई बार लिखते देखा तुब है पड़ा भी होगा नहीं ऐसी कोई चोरी हमने नहीं की सुनाओ ला सुनाओ राणा जी मैं तो गोविंद के गुन गासों राजा रूठे नगरे राखे हरी रूठा कहा जासों राणा जी मैं तो शाम मने चातर राखो जी शाम मने चातर राखो जी चाकर रहसों बाग लगासों मित उठ दरसन पासों रिंदा बन की अंज गलिन में तेरी लागासों शाम मने चातर राखो जी चाकरी में तरसन पाऊं सुमेरन पाऊं खरती भाव भगति क्या तेरे पाव तीनों गातां सरती शाम मने चापर राखों दी नूर मुकट पीता बरसो ही गल बैजन की माला ब्रिंदा बन में धेल चरावे मोहन मुरली वाला मेरा के प्रभ गहिर कभीरा सदार हो जी धीरा आधिरात प्रभ दरसन देने तेन दी के तीरा शाम मने चापर राखों जी चाकर रह सबाग लगा सूनित उठ दरसन पासूं ब्रिंदा बन की तुन्ज दिन में तीरी ली लागा सूं शाम मने चाकर राखों जी शाम मने चापर राखों जी तो आधि बड़ा प्रेम ये बड़ी श्रद्दा है तुमारी आवाज में जिसके घर गई हो भाग्यवान है कोई आहा, बैरागनों का दर्द है तुम सहागनों का रस है हर पल मिलती हो, हर पल विछड़ती हो जैसा मेल है वैसी विरहा आहा, लो एक तारी पे गाया करो वेटी पूछो इससे, यह क्या कर रही थी वहां मंदिर में और यह कारा से किसने दिया है जील किनारे जो क्रिशन मंदिर है एक बाबा थे वहां, वो दे गया है बाबा नहीं भाईया, वही चमार रायदास चमारों और ओग्रों में बड़ा संद कहलानी लगा है क्या, क्या वो संद, संद रायदास थे हाँ, हाँ, जो मेरा से दो गोल गाले वही संद हो जाता है आज कल तुम भी दो दिन नाचोगी वहां, वो संद कहलाने लगोगी भया, तुरा पूछो इससे, किस तरह हाथ पैर मार मार के नाच रही थी वहां मेरा, सुबह शाम की उल्जन मत बनो मेरे लिए, हुमारे रहन सेन के दस्तूर अनुखी नजर आते हैं ऐसे कुण से अनुखी बात की है मैंने, इस घर में भजन किर्टन की रस्म नहीं है क्या इस घर की यही रस्म है कि यहां की बहु बेटियां बगार आगया की घर से बार नहीं जाती आप नहीं कहा था, मैं इस घर में बंदी नहीं हूं वह माजाद हो, मैंने यह भी नहीं कहा था लाओ यह तमूरा मुझे दो जी जी, मेरे साथ हाथ चलाने की कुशिश मत करना हूं जो कहना अपने भाई से जाकर कही है यह कहने जरी जेवर कुछ अच्छा नहीं लगता लगता यह घर ग्रेस्ती छोड़कर ऊड़ जाने को जी करता है नहीं मेरा, अब कोई दुसरा स्थानी है तुमारे लिए काशी चली जाओंगे तुलसीदास के शरण में यह संत राईदास के चरण पकड़ लोगी, कि मुझे घ्यान दे बताए मुझे कि मैं क्या करूं मीरा, तुम्हारा मन भेटक रहा है, मन को स्थीर करो अपनी स्वामी को और्जो करते वेह तुमारे, उनमें त्यान दो जिसे स्वामी माना है, वही आगर हाथ क्यों नहीं पकड़ लेता चल क्यों करता है, कपट क्यों करता है मुझे मीरा मैं राधा नहीं जो ब्रंदान में बैठी रहा देखूंगी निकल जाओंगी, जिस तरह भी बांसुरी की दून सुनाई दी हाई आज सुबे से जो घोड़ा लेकर गए हैं अभी तक वापिस नहीं लोटे शायद उदेपूर किया होगा, विक्रम जित के पास भाई जी के हुकम के बगएर वो चितार नहीं छोड़ सकते या आप जानते हैं उस रोज भी यही हुआ था बहु भोज के दिन साइस कह रहा था चंगल में घोड़ा दड़ा कर पागल कर दिया था उसे उसका मन शांत नहीं है उदा यही तो मैं देख रही हूँ मेरा को कुछ दिन के लिए मैं के भीज़ दूँ? हाँ, आगर भोज आग क्या दे? आपकी क्या रहे है? मेरा के लिए भी यही अच्छा होगा हाँ, हाँ, आपकी क्यों पुछ। मेरा के रहाँ, आपकी क्या रहाँ मेरा के अधा है आपकी कि दिए भी यहीक southeast यिए हाँ, आपकी, प्यू आपकी क्या दोज़ा हाँ, आपकी क्या जापлекborgück culprit आपकी कैसादा नहीं जो जो आपके ना आपकों ये बांसुरी बजाताओ वह कौन जा रहा है तरसे गरदारी होकुम ग्वाला लेगिया ले आएं समय है ना रोज इस दिना जाता है कि शाम को लौट कराता है उसे कह दो कल से अपना रास्ता बतल ले महल के पास से हो करना चाहिए जो हो पूंग झाम को दो हो अाता है को ओध अज हता है करको तो दांग मेरा, बाकी भक्तों में बाढ़तों बाहर, पंडी जी, ये नाम वले आपके लिए लाई हम, सुखी रहो बेटी, ये उजड़ा मंदिर तो एक बार फिर से बसके है, तुभारे आने से भक्त भी आने लगे हैं बेटी, भगवान भी आते हैं कभी, मैं तो उन्हीं की खुज मे भगवान ही का सुरूप तो होते हैं, बेटी, तुम भी तो उन्हीं का रूप हो, भगवान जब ब्रंदा बन जा रहे थे, तो राधे आई उन्हीं, राधा का नाम मतलो, पंडी जी, क्यों बेटी, मैं उसे, देवा कहता था, वो मेरी सौत है, भगवान के भगवान सब एक के समान होते हैं, तो फिर उसे भी मीरा कहो, या मुझे राधा, चल मीरा, राणा जा के होंगे, वो सोई ही कब थे, मैं दूशी हूं लगता, राणा के लिए बड़ी दूशी हूं, यह क्या है, राणा जी ने आपको माई के तक पहुँचाने के आग्या दिये, और कहा है, और क्या कहा है, राणा जी ने, और कहा है, जब आवशकता होगी, तो हम खुद आपको बला लेंगे, करे करावे आप ही, नामन अपना दे, आप ही हाथ बढ़ाएगे, जह भावे किसे, हुआ है, बढ़ राणा जी ने, जह बादा हाथ जे, च श जादा है, इह जए तो हम खबने तक पहुँचाने के तक किसे, जह जगूँचाल मजी ने, जह डोँड़ाईगे, राल डिले, जी जुगचाने के तटे, जह बढ़एगे, अ बऴ़डईशने के पहीत अजहाने हमने तो सुहागन बना कर भेजा था बेहन को शी सोधियों ने बैरागन बना दिया दोश मेरा है भीया, रान जी का नहीं प्राइस चित करने पिता के घर क्यों आई हो? अब तुम्हारे पाप, पुन्य, सुख, दुख, सब पती के खरें पिता के खर नहीं जाने से पहले मासार ने शिक्षा तुम्हें नहीं दीती क्षमा करना भया, राना जी ने अमानत लोटाई थे तुम्हारी चोखट से छुके ले जा रही हूं भाबा सा पता नहीं, कब युदू से लोटेंगे माल ओटेती है त्यात्रा से, तो कहना मुझे आश्रुआ दे जो शिक्षा धुरी रह गई उसे पूरा कर सुकम लालिता इस पर तुम मेरे साथ नहीं होगे अपनी शिक्षा अपना ग्यान मुझे आके लिए प्राप्त करना होगा सुदाकर, यहाओ भई देख चूला न बजने पाए यहाओ बजने अव्यगा यहाओ बजने उसे पर अव्यद्र शिक्षा नहीं अपना इस प्राप्त कर दो कर दूबावे जहाओ बजने फस्किन मेरे मेरे नकोई अचकावे यहाओ यहाओ लिए कुए रायदास खलास चमारा जो हम सेरी सोमीत हमारा कौन? मैं, मीरा है मैं हो तो मीरा क्यों? और मीरा हो तो मैं है कौन? बैठ जाओ, चौकी कहिंच लो क्या चाहिए? दान मिला था, भेक्षा चाहिए खाली था जब पूरा लाग्यो खम लाग्यों जब पायो थोड़ो ग्यान चाहिए, महराज आई आखर प्रेम के जाने सो ग्यानी होए भग्ती क्या काफी नहीं थी जो ग्यान चाहिए वह भी शूदर से, गवार से राजपुता आने से यहां तक आई हो पूरब को चल जेती हैं तो काशी पहुंच जाती है तुलसी दासी सक भेंट हो जाती अरे तुलसी के पास जाओ, परम ग्यानी है यहां देगा तुम तो रंगई गई कुमती लई साद की संगत भगत रूप भैसाची मेरा सावरे खे रंगराची मेरा सावरे के रंगराची मेरा सावरे के रंगराची साजी सिंगार बांधु पग भूंगरो लोकलाच तजनाची मैं सावरे के रंग ताची मैं सावरे के रंग ताची मैं लाज सरम खुल की मर्यादा सर से दूर करे लाज सरम खुल की मर्यादा सर से दूर करे मेरा भगत रूप भई साजी मैं सावजे के दंग राची मैं सावजे के रंग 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 राची मैं सावजे के राची राची तो यह मंदिर आपके होकम से बंध हुआ है हमारे होकम से इसे तोड़वाय भी जा सकता था तो क्या आपके होकम से पुजारियों को आपने भगवान भी बदलने पड़ेंगी हमसे तर्क मत करो भाहू हम जाते तो उस पुजारी को मेर्थ दंड दे सकते थे उसने लाजा की धर्व में बाधा डाली है उस दंड का अधिकार तो मेरा है बाधा मैंने डाली है हम तुम्हें पश्चाताग का अफसर देते हैं कल करवचौत का दिन है अपनी पती के लिए व्रत्रक्र प्राश्चित करो पती ही तुम्हारा परमेश्वर है हाँ परमेश्वर ही मेरा पती है मेरे परमेश्वर को तो आपने ताले में बंद कर दिया है मैं तो उसी के लिए व्रत रखूंगी और तभी खूलंगी जब वो दर्शन देगा तुम समझती हो यह मंदिर फिर खुलेगा पता नहीं महाराज आपका अधिकार तो सिर्फ ताले जोखर तक है परमेश्वर तक नहीं पता नहीं आप खुलेंगे या वो खुद खुलेगा बहु, हम तुम्हारे आने की सूचना फोच तक पहुचा देंगे और कह देंगे मेरा अपने विश्वास की परिक्षा ने रही है आग्या दी जाए निराज शोने पर वापस खार लोटना चाहे तो हमें कोई आपती नहीं झाल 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 क्या लाई हो कला भोजन किसके लिए आपके लिए उदामा ने भेजा है उन्हें मालूम नहीं मेरा वृत है करवा चौत का वृत तो हत्म हो गया रानीमा चांद को देखे वृत खोल लीजे ना वो जानती है मेरा वृत कब खोलेगा तुम नहीं जानती होता वो इस तरह अपना व्रत नहीं खोलेगी तुम उसकी जद नहीं जानती थी आप जान जाओंगी जब व्रत फुलेगा जाओंग बन सिवारे लेलना जाओंग मुरे प्यारे रजनी पीते भर भाया है घर घर खुले की वारे जाओंग बन सिवारे लालना आपका व civी सब्सक्राइप आप일 अरह अच्छा है ना? आज मरे, कल दूजा दिन. देखती हूं, कौन के बार खोलता है मंदिर के? अच्छा हाग मंदिर के बार उच्छा है तुम बीन रख्याय जाय यारे तरशन दीजो हाय जल बीन कमल चंद बीन रजनी ऐसे तुम दिख्या विलन सजनी आको लग्याको लखिरू रे बीन विरह कले जाकाल यारे बरशन दीजो हाय आको लग्याइ बादल बेखनरे, बादल बेखनरे, खाशाम बादल बेखनरे, बादल बेखनरे, बादल बेखनरे, बादल बेखनरे, आज चौधवा दिन है, कब तक भूकी प्यासी जिन्दा रहेगी? ना रहे, जरूरत किसे है? भाई जी तो अगल हो गए है बादल बेखनरे, बादल ओ 550, मेझाद मेर् है झाचल में अगल रहे rी, बादलेखना बेखने किसे हैं किसे जाज़त किसे हैं झाल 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 प्रामप्राम् प्रामध्धाम् प्रामध्धाम् पुरिषम् चाश्वत्म् दिव्यमाधि देवं्य। मनुष्य असम्पून् है। मनुष्य मनुष्य की परिक्षा की योग्ती नहीं है। किन्तु धर्म, समाज का नियम है। और जो इस नियम को खंडिक करता है। धर्म, समाज, परिश्वर के प्रतिदोशी है। नैतिक पाप है यह, और सामाजिक अपराती है। प्रमनों और प्रजाजनों। राज की उमर भोजराज की पत्नी राजरानी मीरा पर आरोप है। कि इसमें एक नहीं कई नियमों का खंडन किया। उन पर विचार करने के लिए यह धर्म अदालत बुलाई गई है। इश्वर की इच्छा और प्रजाजनों की अनुमती से, मैं धर्म अदालत का कारे आरंब करता हूँ। मीरा के दोष्ट प्रजाजनों को पढ़कर सुना दिये जाए। प्रथम। धर्मÚ शासट और समयच के नियम के इनुसार निश्चित है, कि पत्नी अपने पति का धर्म सुईकार करे, मीरा ने अपने पति का धर्म सुईकार करने से हिल्गार किया। मीरा ने परपुर्शों से संबंद जोड़े जो रिष्टे में न उसके ससुराल से थे और ना ही नहर से छोटी जाती के लोगों से संबंद बढ़ाकर मीरा ने राज परिवार की मर्यादा को फ्रष्ट किया मीरा ने कृष्ट मंदिर जलाने की चेश्टा ही जो राजसी हुक्म से बंद कर दिया गया था पती के अनुमती के बिना मीरा ने पती का घर छोड़ा और एक से ज्यादा दिन तक बाहर रही पराना भोजराज की सिवा भी मीरा किसी और को अपना पती मानती है जो धर्मशास्त्रों के अनुसार किसी बिस्त्रे के लिए पाप है राजा प्रजा और देश के प्रमुक्षत्रू सुल्टान अकबर से मीरा ने उपहार सुईकार किये जो स्वयम उसके भाई राजा जैमल की मृत्यू का कारण हुआ मीरा, तुमने अपनी पती का धर्म सुईकार करने से हिंकार किया हमारा प्रश्म तुमसे है मीरा, क्या तुमने अपनी पती का धर्म सुईकार करने से इंकार किया? जवाद क्यों नहीं देती, महन जी पूछ रहे है के? उदा, यह तुम्हारे परिवार की समस्य नहीं, धर्म और न्याय का प्रश्म है मीरा, तुम्हारा माउन, तुम्हारी खामोशी तोष्य सुईकार करने का प्रमांद होगी हम तुम्हें अपनी सफाई का और अफसर देतें क्या तुमने अपने पती का धर्म सुईकार करने से इंकार किया? महरो धर्म तो एक ही सँजो, भवसागर संसाण मेरा, यह कविता का समय नहीं है, जो प्रश्न किया गया है, उसका उतर दो महारा धर्म तो एक ही सांचो, धव्जागर संसार सब कांचो क्या तुम सुविकार करती हो, कि राज़कुमर भोजराज के सिवापी तुम्हारा को और पती है? जाके सर मोर मुगत, मेरों पती सोई, तो अदालत यह माले, कि तुम्हारे एक नहीं दो पती है, मेरे तो गिरिधर गोपाद, दूसरों न कोई, पत्नी होने के नाते अपने पती की तरफ तुम्हारे क्या करतवे हैं, यह तो अवश्चु जानती होगी, उसे संतान भी दे सकत जिसे अपना पती मानती हो, नारी का यह करतवे तो अच्छी तरह जानती होगी, मैं आत्मन हूँ, शरीर नहीं, मैं भावना हूँ, किसी समाज का विचार नहीं, मैं प्रेमी हूँ, प्रेमिका हूँ, केवल प्रेम नाम की जोगन, किसी संबंद की कड़ी नहीं, किसी जो आहार अपने परिवार चे लेती हो, उनकी तरह तुम्हारा कोई फर्ज नहीं, यह वस्त्र जो पहनती हो. वस्त्र शरीर के लिए है महराज, शरीर वस्त्र के लिए नहीं. जैसे लिबास शरीर से ज्यादा महत्वपून नहीं होता, वैसे शरीर आत्मा से ज्यादा महत्वपून नहीं हो सकता जो परिवार तुम्हें जिन्दा रखता है और जिस समाज में तुम रहती हो, क्या उसके नियम तुम्हार नहीं कोई महत्व नहीं रखते? आज इसी पल मैं अपना परिवार और आपका समाज दोनों का परित्याग करते हैं हमें अफसोस है मेरा कि तुम्हारे विचार के लिए हमें ही नियुक किया गया है तुम्हारे कुल गुरू होने के हैश्यत से नेरे ग्यान गुरू संपराईदाज है आप में एक नीग चाहती के आदमी से और ग्यान मिल भी क्या सकता था तुम्हें जिस्याग की बात करती हो तुम उसमें समाज के नियम से प्रार और छुटकारे का चल नदर आता है जिसे प्रेम कहती हो उसमें हिरस और वास्तना की गंद आती है वरना कई दिन तक पराए पुर्षों के साथ तुम घर से बहर न रहती तुमने राज खराने के मान और मर्यादा को फ्रश किया है प्रजा के धर्म में बिश खोला है लाणा बिना कोई विचार किये तुम्हें मत्यु दंड दे सकते थे लेकिन ये हमारी विशारता है हम तुम्हें सफाई का अफसाद दे रहें क्योंकि हमारा धर्म आज भी शमा और पश्चताप को दंड से उचा श्थांग देता है क्रोध बुद्धी विनाश करता है महराज क्रोध न करें आप अपना धर्म देखे मैं अपना कर्म कर रहे हूं मृत्यू से मुझे भई नहीं जिस शरीव से सीमित हूं उसकी मृत्य हो जाए तो मैं असीम हो जाओंगी अनुंत में समा जाओंगी आप परिणाम की इच्छा से बंदे हैं और मैं इच्छा का परिणाम जांती हूं मेरे कर्मена गीता मस्त शिखाओ हमें, यहाना क्रश्क है न अर्जुन्ना कृप्षित्र तुम के दोसी गीता की रचना कर रही हो? उसकी गीता भी एगी थी, और गीता का वो भी एगी था, मेरा क्रश्ना तुम्हारा क्रश्टना, तुम्हारी बपोती नहीं है वो नहीं का शेश्कार कल पूरा होगा, मेरा को वापस बंदी खर में पहुचा दिया जाए जाए वली तो चारों बंद गीन, मैं हरी सौं कैसे मिलीं जाना बार बार पगधनी जातंसा, बार बार गुट्वा बार गुट्वा युद से लटाए हाँ युद से महायुद के लिए लटा हूँ बहुत घाव दिये युद ने तुमने जो घाव दिया है, व सबसे क्यारा घाव है मेरा तुम शमा मंगनो, मेरा मेरा दोशी क्या है? तुम शमा मंगनो, भाईची तुम्हें माफ कर देंगे तुम नहीं जानती, तुम्हारा दन निश्चित हो चुका है तुम्हें मृत्यू दन दिया जाएगा तुम्हें जाहर का प्याला पीना पड़ेगा मेरा तुम, तुम भाग जाओ तुवार कर चली जाओ वहां तुम्हें कोई नी चूँ सकता वहां कमजोर न बनो राणा जी मेरे राणा तो राजपुद है मेरे राणा को ये शोभा नहीं देता पी शोभाट नाजपुमर का स्वास ठीक नहीं है वोक्षमच आते हैं आज आदारत में उपस्तित नहीं हो पाएंगा क्या हुआ राणा को? राणा को क्या हुआ है? तुम्हें क्या सचमुछ फोजराज की चिंता है बहू? चार दिन पास रह लो तो पड़ो उसकी चिंता हो जाती है महाराज अपने राणा की चिंता नहीं होगी मुझे, जिनकी शरह में इतनी जिन जी हो अपने परिवार में और किसकी चिंता है तुम्हे तो आपकी भी चिंता है महाराज, जिन्हें बहुत त्येश दिया है मैंने चांट जिन्हें त्याग रही हो, उनकी चिंता भी करती हो तो चिंता अपनी प्रेम की है महाराज, परिवार की नहीं तुम दिवानी हो गई हो मीरा और दिवानों को हमारा कानीन दन नहीं देता है उनका इलाज करता है प्रेम क्या रोग है जिसका इलाज करेंगे आप चांद ये धर्म अदालत है नवचंदी का मेला नहीं प्रजाजनों से निवेदन है कि वो मौन धरन करें मीरा तुम पर देश्त रोई होने का रोप है तुमने देश के प्रमुक शत्रू सुल्तान अगबर से उपार स्विकार करें मेरा कोई शत्रू नहीं तुम्हारे देश का शत्रू क्या तुम्हारा शत्रू नहीं आप अपना देश बस वहीं तक मानते हैं, जहां तक आपका राजपार चलता है आपका देश कभी घट जाता है, कभी बढ़ जाता है मैं आपकी सीमा को अपने देश की सीमा नहीं मानती तो मगबर को भी अपने देश का शत्रू नहीं मानती जो तुम्हारे भाय की मृत्यू का कारण बना और जिसने तुम्हारे पथी को आसंग के खाव दिये देश प्रबंध और राजनीती टाना के खेत्र है, मेरा नहीं नयाय आसंग पर बैटकर नयाय करना हमारा ख्षत है जो भी देश्षित और धर्म नीदी के बुरुति वैभार करेगा, उचे दंड देना हमारा कर्तव्य है मैं आपको अपने कर्तव्य से नहीं रोक रही हूँ अपने अपरात का दंड जानती हो तो मेरा दंड क्या होगा, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ मैं आपको अपनी हत्या के पाप से मुक्त करती हूँ तरक और विचार के समय समात हुआ, कल मेरा का पैस्ता चुना दिया जाएगा हुआ हुआ है आप, अबड़ी हाँ थरो कि अच्छा भी लो और मीरा को कैज से निकाल के लिए जाओ जो संत्री तुम्हें यहां तक लाया है वो दौर का तक पहुंचा देगा लो नलिता वक्त बहुत कम है मीरा क्या अत्मा मर गई तो शरीर बचा के क्या करें गया आप बंद करें योगदेश जाओ चली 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 आसे तुम भी कुछ नहीं कर समती तुम भी ढरती हो मेरा से हाँ मैं भी डरता हूँ उस चली के सामने आखें चुम द्याने लगती है तिनों तिनों आखें नहीं कुछती लगें टूटने लगती है कुछ पर्दाश नहीं होता आखें आखें डूबने लगी है डूबती चारे है मुशे मैं मुझे कुछ सिखाई नहीं देता मैं तुकता जारा हूँ मैं दूब रहा हूँ मैं हकूँ लेटा जाओ जली जाओ यासे जाओ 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 तर्म कवा है और प्रजा साख्षि है राजा भोजराज की पत्नी जाजरानी मीरा का न्याय विचार पून हुआ खर्म शास्त्र, सामाजिक विधान तथा नैतिक मानताओं के अनुसार मेरा अपरादी थाबित होती है यह प्रमानित हो चुका है कि मेरा ने धर्म का खंडन किया, राश्ची आदेशों का उन लंगन किया और नैतिक मानताओं को नश्ट किया खर्मादालत ने इन सब अपरादों के लिए मिल्क के दंड निश्चित किया है खर्मादालत मेरा को चल्लोग के सामने विष्क प्याला पीने का आदेश देती है आश्मान थो धर्म्पतिनीदियो और पज़ा जनो हमें शोक समचार देते वह दुख होता है कि मेर्ता के राजा विरमदेव मुखलों से लड़ते हुए आज युद भूमी में शहीद हो गए मीरा उनके खांदान की आफ़ी निशानी है खर्मादालत से हमारी बिंती है कि मीरा का न्याए विचार करते हुए उसकी तरफ दया और साहले भूती से विचार किया जाए धर्म का कारे भाप का नाशी नहीं विश्वास की स्थरपना भी है हमें एक और अफसर देते हैं मीरा को अगर वो अपने पती का धर्म अपना ले और जनलोग के सामने श्मा मांगे तो धर्मादालत उसे माफ कर देने के लिए एक बार फिर से विचार कर सकती मीरा गजर के तीन बार बजने तक तुम्हें विचार करने का समय दिया जाता है तुम्हें विचार करने का समय दिया जाता है थेरो एक बार एक माक और दीजी मैं मीरा से एक आंथ में बात करना चाहता हूं मेरा एक आर तुम्हें जानते हो ना युद पर जाते हुए पीचे से आवाज नहीं देते मैं अपने सत्य के युद पर चाह रही हूं मुझे पीचे से आवाज मत देना पीचे से आवाज मत देना युद आवाज मत देना युद आवाज पीचे से आवाजHeि・क बेढ़ युद आवाज मत देना युद आवाज अंरु कर दो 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 दर्द न जाने को तेरी में तो तें दीवान जो में जाने को तेरी में दुखों हो नजर धंड़ारा पीत ती ती तुना की जोको तेरी में तें दीवान मेरा दर्द नजामे था इ्रिने सक्ति तुना की ज तुना गड़ा दर्द नजाम इड़ा धें द region Hind सक्ति तुना की जोको एड़ कर दो कि एख मर्ण, हुआ हुआ हुआ, हुआ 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 झाल झाल